नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। ये सीरियल ishq par zor nahi मुझे बहुत पसंद आ रहा है, है ना। मयंक चेंज कर दिया इन्होंने, चलो कोई बात नहीं, हम मान सकते हैं कोविड चल रहा है और कुछ आर्टिस्ट हैं जो कूप अप नहीं कर पा रहे हैं या थोड़ी उनकी तबीयत खराब हो रही है, इस वजह से वो नहीं कर पा रहे हैं, मगर ये शो रुक नहीं रहा है, ये शो चलता जा रहा है और बढ़िया लग रहा है कि ये शो अपनी पेस को बना के ही चल रहा है। जो इसका टाइटल है ishq par zor nahi, उस टाइटल के साथ चल रहा है। बात करते हैं कल के एपिसोड की, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो मेरे दिमाग में कल एक पूरा एपिसोड देखने के बाद ये सवाल तो आ ही गया कि क्या Sonu की मम्मी शादी अटेंड कर पाएगी अपनी बेटी की, क्या वो दे पाएगी आशीर्वाद जो उसके मन की इच्छा है? मुझे बड़ा तरस आता है उसके ऊपर, पता नहीं क्या कहानी रिवील करेंगे, I don't know. But दादी जिस तरह से नेगेटिव हो रही है उससे लग रहा है कि इसने जानबूझ के कुछ वजह ऐसी होगी जिसकी वजह से इसने अपनी जो परंपराओं को आगे रख के Sonu की मम्मी यानी कि Ahaan की मम्मी को घर से निकाल दिया होगा और इस तरह से निकालने के बाद बच्चों के मन में मम्मी के प्रति नफरत डाल दी होगी, कोई और ही कहानी सुना के। इसमें मुझे एक और चीज़ समझ में नहीं आती है कि जो चाची है वो काफ़ी अच्छी है, सोल है, अच्छा पॉजिटिव रोल प्ले कर रही है, दो तीन बार कोशिश कर चुकी है Ahaan को बताने की, मगर बताती नहीं है। उसने मम्मी की कसम के आगे घुटने टेक दिए हैं कि मम्मी ने बोला है, जो कि आभा परमार रोल कर रही है दादी का, कि उन्होंने बोला कि मेरी लाश देखना ये वो सारा कुछ, तो उसने अपना जो है सब खत्म कर दिया। तो क्या ये सब चीज़ें होनी चाहिए? अगर कोई पॉजिटिव प्ले कर रहा है तो उसको उस लाइफ के बारे में भी सोचना चाहिए जो इतना सफ़र कर रही है। खैर इसको एक हम लिबर्टी देते हैं कि शायद उनको पता ही नहीं है कि वो कहाँ पे है, ये सिर्फ दादी को ही पता है कि वो कहाँ पे है। चलो कल के एपिसोड की बात करते हैं। दादी डर गई है, है ना, वो पूरी तरह से डरी हुई है भाई, क्योंकि उसको लगता है कि Sonu की मम्मी सामने आएगी तो दादी का जो एक्सपोजर है वो हो जाएगा और दादी से सब नफरत करने लगेंगे। बट यहाँ पे बनता ही है और ये एक दिन रिवील होगा ही, क्योंकि ishqi का जो टक्कर है वो हो चुकी है Sonu की मम्मी से, Ahaan की मम्मी से। तो जब प्रोटैगनिस्ट के साथ एक करेक्टर मिल जाता है तो डेफिनेटली वो सामने आता ही आता है। ये जो ड्रामा पॉइंट है ये अभी तक संभाल के रखा है, धीरे धीरे इसको निकालेंगे तो ये अच्छा है। अब बात करते हैं इश्क की, जो ishqi और Ahaan के बीच में चल रहा है। Ahaan को बहुत फिक्र है ishqi की और वो इसीलिए मयंक को समझाता है कि मयंक तुम ये सब काम करो, बल्कि करे किसने है, Ahaan ने। उसका फ्लैट का काम करना, उसकी मौसी के लिए अरेंजमेंट्स करना, वो सब Ahaan ने किया है। बट वो मयंक के थ्रू करवाता है क्योंकि वो नहीं चाहता कि ishqi जो है ये जानने की मैंने किया है और कहीं ना कहीं मयंक से उसकी बने। बट अंदर तो कुछ और ही है Ahaan के, जो खुद को वो समझ नहीं पा रहा है। खैर कोई बात नहीं, समझेगा, ज़रूर समझेगा।
इस तरफ इश्की की भी जंग चल रही है और कुदरत उनको मौके दे रही है। कुदरत क्या, हम यही कहेंगे स्क्रीन प्ले राइटर्स मौके दे रहे हैं, और अगर राइटर या स्क्रीन प्ले नहीं हो, अगर हम नेचुरल लाइफ में हो, हम लोग आम लाइफ में हो, तो वहाँ पे हम यही कहते हैं कि कुदरत मौका देती है, जिनको मिलाना होता है उनको मिला ही देती है। तो उनको ये मौका मिलने वाला है क्योंकि रिजॉर्ट पे हो गई है शिफ्ट शादी, और दादी ने मोहर लगा दी कि शादी होगी तो रिजॉर्ट में होगी, और रिजॉर्ट में शादी शिफ्ट हो गई है। मयंक के लिए पूरा मौका है अब Sonu से बदला लेने का, जो कि एक बार वो कल के एपिसोड में चूक गया क्योंकि Ahaan ने अपनी बहन को बचा लिया मयंक को फोन करके। तो अब उसके पास मौका है, देखते हैं वो कैसे बदला लेता है, क्योंकि Sonu की मम्मी ने भी अपनी टिकट कटवा ली है, वो बैठ गई है गाड़ी के पीछे, है ना, Sonu की गाड़ी के पीछे बैठ गई है और वो जाने वाली है साथ में रिजॉर्ट में, और वो दादी से दो दिन पहले पहुंच जाएगी क्योंकि दादी तो दो दिन बाद पहुंचेगी, तो वो पहले पहुंच जाएगी, तो ये एक अलग ड्रामा होगा। अब यहाँ आज के एपिसोड में जो हमें कमिंग अप में दिखेगा, आज हम पूरा एपिसोड भी देखेंगे कि Ahaan और इश्की की ट्रेन छूट गई है, गाड़ी खराब, ट्रेन में चढ़े, ट्रेन में अपना रिया और जो मयंक है वो निकल जाएंगे, इनकी ट्रेन छूट जाएगी क्योंकि इश्की बाथरूम में बंद हो गई है। अब ये दोनों के बीच में जो ड्रामा होगा लिफ्ट लेने का और जाने का, इसमें बड़ा मज़ा आने वाला है दोस्तों। ये एक जो था रोमांटिक कपल की तरह ये हमें दिखाएंगे, जैसे हमने बड़ी फिल्मों में देखा है, जिसमें एक फिल्म थी पूजा भट्ट और जिसमें आमिर खान थे, उसमें भी ये हुआ था लिफ्ट लेने का, फिर लड़की कामयाब हो जाती है, बहुत सारी फिल्मों में मैंने देखा है। तो यहाँ पे भी हमें वो प्यार वाले सीन जो है दिखाई देंगे, तो इसके लिए आप लोग भी तैयार रहिए मजे लेने के लिए, मैं भी तैयार हूँ। फिर कल बात करेंगे आज के एपिसोड को लेके। Till then keep watching Hungry Spirit channel.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.